तो आज है 16th of October जो कि है मेरा birthday और आज का जो मेरा दिन का शुरुआत है वह हम करने वाले है गुरुजी की ब्लेसिंग से जिसके लिए हम जा रहे हैं अच्छा तर्कुरुन की ब्लेसिंग्स लेने और अभी टाइम हो रहा है सारे साथ और यहां पर मैं और मेरे अजबन दोनो दयार है एक्षिली प्लान था सुवह चेवजे निकलने का विकास मंडे है तो आज जो आश्रम है वह सुवह साथ बजी से खुल जाता है और शाम की आट बचे तक रहता है तो वैसे प्लान था चेवजे निकलने का विकास हमारे घर से जो डिस्तेंस है चाधर पूर हमारा डीले हो गया था और मैं आपको दिखाती हो हमारा लुक है यह मेरा लुक है कि मैंने कोट सेट पहना है जो कि मैंने खरीदा था आरे जबाद से और यह है इनका लुक बुड़ा मैचिंग हो रहा है सेम तो चलिए गाइस चलते हैं तो गाइस दो गंटे के लंबे सफ़र के बाद हम पहुंच के थे गुरुजी के आश्रम और गुरुजी के आश्रम की एंट्री जो थी वो यहां से वाक-इन थी करीब पात से दस मिनट की वाक-इन थी सेवा दार भी लगे हुए थे जो बुड़े बुरुजूर्ग हैं जो नहीं जा सकते पैदल उनके लिए सेवा के गाडिया लगी थी अंदर वीडियो शूट अलाउड नहीं था इसलिए धर्शन करके यह एक्जिट हो रहे थे हम यह कर दोगां से भी हमने वॉकी नहीं कीया कि मुवी चिरू होने में घॉम पहूंच बनुअ हैं हैं तो यहां था मुशी लोपी में हमने का टाइम था तो दो 35 में हम यहां पर बैट गए थे और थोड़ा फोटो शूट किया थोड़ी वीडियो बनाई एंड आट सेट मुवी इंजॉई करी मुवी इंजॉई करने के बात हम गए एक लाउच में जो कि था मयूर विहार में सिक्का ब्लासा की पास था किंग कैसरे न तो हम बसिक्का प्लासा में पहुंचे जो की एक पार्टी लाउंच था केंग कैसे नो हो यहां पर पहुंचे एक अले की वाइप थी बहुत ही ब्यूटिफिल प्लेस था और यहां का इंटेरियर यहां का एंबियंस यहां का फूड सब कुछ बहुत बढ़िया लगा हमें और शाम हो गई थी और सबसे बढ़िया बात की लगी कि मुझे यहां पर यह रूफ काफे था हावा बहुत अच्छे चल रही थी शाम के राइम पर और मौसम यह इतना बढ़िया अमेजिंग हो रखा था कि इसमें हमारे मेरे पूरे बर्डे में चाह शान दगा दी बात अपर बात कर दो कि मुझे उर सकैड़ हों नह एफ परो गäre बातानाम के इसा करने को फोस्तोके इसमारे मेरे गादा clinों कर दो कर दो कर दो